नमस्कार, मैं हूं Dr.Niteshraj और आज हम बात करेंगे एसिडिटी और heartburn के ऊपर। एसिडिटी कैसे होती है, स्टार्टिंग में क्या देना चाहिए ट्रीटमेंट, और अगर लॉन्ग टर्म ऐसी हो रही है तो क्या लेना चाहिए उसमें। तो सबसे पहली चीज की एसिडिटी क्यों होती है, तो नॉर्मल अमाउंट ऑफ एसिड अगर हमारे पेट में बन रहा है तो वो बहुत जरूरी है प्रोटीन्स के, स्टार्च के डाइजेशन के लिए। बट वही नॉर्मल से एबनॉर्मल बनने लगे, ज्यादा बनने लगे, कुछ कंडीशंस हैं जैसे स्मोक कर रहा है कोई व्यक्ति, या अल्कोहल काफी ले रहे हैं, या स्पाइसी फूड खा रहे हैं, या काफी स्ट्रेस्ड है, या नींद कम हो रही है, तो उस कंडीशंस में एसिड ज्यादा बनते हैं। और वो एसिड जो है पेट में तो रहते हैं बट पेट से ऊपर की ओर उठ जाते हैं। और इसमें एक और गड़बड़ी होती है, हमारे पेट और जो खाद्य नली के बीच में जो एक वाल्व होता है उसकी भी गड़बड़ी होती है ड्यू टू ओवरवेट होने के चलते या खाने के तुरंत बाद लेट जाने से। तो ये जो है जो वाल्व है वो रिलैक्स हो जाता है, जिसके चलते जो पेट का जो एसिड है वो खाद्य नली में मतलब ओइसोफेगस में आ जाता है और जलन सी होती है। चेस्ट जो है आपका काफी टाइट सा लगता है, खट्टे डकार आते हैं, गले के पास भी जलन होता है आपको, और पेट हमेशा फूला हुआ रहेगा और टाइट सा सख्त सा लगेगा। अब इसमें क्या करना है, स्टार्टिंग आप खुद ही जान रहे हैं कि मेन कल्प्रिट क्या है, किसके चलते हो रहा है ये तकलीफ। तो एसिड ज्यादा है इसके चलते, और वो ज्यादा एसिड ऊपर उठ गया है। तो इसका पहला जो हमारा ट्रीटमेंट मोडालिटी होना चाहिए वो है कि उस एसिड को न्यूट्रलाइज कर दें। और उस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए हमारे पास है एंटासिड्स। ये टैबलेट्स में, कैप्सूल्स में, जेल्स फॉर्म्स में अवेलेबल है हमारे पास। बट एक और चीज इसमें ध्यान देनी है कि अगर ये एंटासिड्स ले रहे हैं तो इसमें एक इनो भी आता है, और इनो का एक साइड इफेक्ट क्या है कि इनो भी एंटासिड है, बट इनो का साइड इफेक्ट क्या है कि जब भी हम इनो यूज करते हैं या इनो खाते हैं उसमें क्या होती है कि वो पाउडर के थ्रू जो जल में लेते हैं उसे, तो उसमें क्या होती है कि CO2 काफी ज्यादा रिलीज होती है पेट में, और उसके चलते पेट फूल जाता है और आपको जो है उल्टी जैसा आएगा, क्योंकि डिस्टेंडेड पेट के चलते जो है आपका उल्टी होता है। तो उससे बेटर है कि आप जेलुसिल लें, PAN MPS लें या DIGENE लें। अगला स्टेप, अगला है आप अगर काफी दिनों तक ये प्रॉब्लम हो रही है तो आप कौन सी दवा लेंगे। तो अब नेक्स्ट जो दवा आती है उसका नाम है H2 blocker. H2 blocker में आते हैं रेनिटिडीन और फेमोटिडीन। रेनिटिडीन मार्केट में RANTAC नाम से आती है, फेमोटिडीन मार्केट में FAMTAC नाम से आती है। आप भी काफी फेमिलियर होंगे इस दवा से। तो इसका एक बेनिफिट क्या है कि ये स्ट्रॉन्ग एसिड सप्रेसेंट है, मतलब एसिड जो सप्रेस कर रहा है, एसिड जो बनना बंद कर देते हैं ये, और काफी स्ट्रॉन्ग है ये। और ये 12 घंटे तक एक अगर टैबलेट कैप या कैप्सूल आप खाते हैं तो ये 12 घंटे तक काम करती है। तो सारे दिन में 24 घंटे के लिए आपको 2 बार ये टैबलेट चाहिए।
इसमें एक और चीज की फेमोटिडिन जो है रेनिटिडिन से ज्यादा पोटेंट है, means FAMTAC is more potent than RANTAC. अब नेक्स्ट आते हैं, इससे भी ज्यादा अगर एसिड हमको सप्रेशन चाहिए, मतलब एसिड को एकदम बनना ही बंद कर देना है, तब आती है नेक्स्ट ग्रुप जिसका नाम है प्रोटोन पंप इनहिबिटर। इस ग्रुप के दवा से आप काफी अवगत होंगे, जैसे ओमेज हो गया, ओमिप्राजोल इसका जेनरिक है, PAN 40 हो गया पैंटोप्राजोल, इशोमैक हो गया एस ओमिप्राजोल, लैंजोल हो गया लैंसोप्राजोल एंड रैबलेट हो गया रेबिप्राजोल। तो इनका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि ये सिंगल डोजिंग जो है इनफ है, मतलब एक बार अगर डोज ले तो ये 24 घंटे तक आपके पेट में एसिड को सब बनने नहीं देंगे, सप्रेस करके रखेंगे, एसिड बनना बंद कर देंगे ये। लेकिन इसमें सिर्फ ओमेज जो है थोड़ा सा वीकर है, क्योंकि ये स्टार्टिंग में ओमेज ही सबसे पहले डिस्कवर हुआ था, तो ये थोड़ा वीकर है और ओमेज जो है वीकर भी है और वीकर सप्रेसेंट भी है और लॉन्ग एक्टिंग नहीं है, ये शॉर्ट थोड़ा सा कम एक्टिंग है, बाकी सब लॉन्ग एक्टिंग है। अच्छा, दूसरी चीज की अगर आप पूछे कि ये जो है चारों या पांचों अदर जो पीपीआई बचे उसमें सबसे पोटेंट कौन सा है या सबसे लॉन्ग ड्यूरेशन कौन सा है, तो अभी फिलहाल कोई भी स्टडी, कोई भी रिसर्च ऐसे नहीं हुए हैं जो क्लियरली एस्टेब्लिश करे कि ये ज्यादा बेहतर है, ये कम बेहतर है। But on the basis of clinical experience and few trials, कुछ ट्रायल्स के बेसिस पे जो हम बताना चाहते हैं कि रेबिप्राजोल एंड एसोमेप्राजोल, मतलब esomeprazole, that is much better than pantoprazole and lansoprazole. अच्छा, अब आते हैं पीपीआई के साइड इफेक्ट्स पे। तो प्रोटोन पंप इनहिबिटर्स के भी अपने साइड इफेक्ट हैं, क्योंकि काफी लोग काफी दिनों तक ओमेज PAN 40 खाते रहते हैं। तो इसका सबसे बड़ा साइड इफेक्ट क्या है कि कुछ चीजें हैं जैसे कैल्शियम, आयरन और विटामिन B12, इन तीनों चीजों का एब्जॉर्प्शन के लिए एसिडिक मीडियम की जरूरत है। पेट में एसिडिटी होना जरूरी है और अगर इन दवा से तो हम एसिडिटी को रोक देते हैं, बंद कर देते हैं, सप्रेस करके रखते हैं, तो इन तीनों चीजों का एब्जॉर्प्शन कम जाता है, जिसके फलस्वरूप कैल्शियम अगर कम हुआ तो ऑस्टियोपोरोसिस और आयरन और B12 अगर कम हुआ तो उसमें एनीमिया होने का चांसेस बना रहता है। अगला ग्रुप ऑफ ड्रग है, लास्ट है, जिसका नाम है प्रोकाइनेटिक। तो प्रोकाइनेटिक क्या काम करता है कि अभी हमने आपको बोला कि पेट में जो एसिड बना है वो ओइसोफेगस में, मतलब खाद्य नली में ऊपर उठ जाता है, क्योंकि एक वाल्व में गड़बड़ी होती है।
तो इस दवा का काम करने का तरीका है प्रोकाइनेटिक का कि पेट में अगर कुछ भी खाना और एसिड हो तो वो नीचे की ओर प्रोपेल कर दे, नीचे की ओर धकेल दे, ताकि ऊपर ना उठे। इस ग्रुप ऑफ ड्रग्स में डोमपेरिडोन आते हैं और इससे भी अगर ज्यादा पोटेंट अगर आप खोजते हैं तो लिशुराइड लीवोसल्फुराइड नाम से एक दवा आती है, लिशुराइड OD 75 करके, और ये कॉम्बिनेशन में भी आते हैं PPI के साथ। अच्छा, इनका एक साइड इफेक्ट है, इनका एक साइड इफेक्ट है कि इन ग्रुप ऑफ ड्रग्स का that is prokinetic, जो कि पेट में जो खाना है और एसिड है उसको नीचे की ओर धकेलते हैं, प्रोपेल करते हैं, ताकि ऊपर ना उठे और एसिडिटी ना हो। तो इनका एक साइड इफेक्ट है कि ये फीमेल्स में जो है मिल्क सेक्रेशंस कराते हैं, तो ये एक अहम साइड इफेक्ट है। और ये डोज डिपेंडेंट है, मतलब ड्रग डिपेंडेंट है, अगर आप दवा बंद कर देंगे तो ये नहीं होगी। अच्छा, तो ये सब कॉम्बिनेशंस में भी आते हैं, जैसे ओमेज डी, पैन डी मतलब पेंटोप्राजोल के साथ डोमपेरिडोन, फिर पैन एल भी आती है मतलब पेंटोप्राजोल के साथ लीवोसल्फुराइड, या इसोमैक डी या इसोमैक एल, तो ये सब कॉम्बिनेशंस में भी आती है। तो कॉम्बिनेशन में आने का एक फायदा है कि अगर पैन एल है सपोज या पैन डी है तो फायदा क्या होगा इससे कि अगर पैन डी है तो पैन मतलब पेंटोप्राजोल, तो वो एसिड कम कर रहा है, और एल जो है लिशुराइड या लिवोसल्फुराइड और डी मीन्स डोमपेरिडोन, ये आपका मोटिलिटी को बढ़ा रहा है, तो एसिडिटी जो है एकदम मिनिमल होगी, पेट भी क्लियर रहेगा, एसिडिटी जो है मिनिमल रहेगी। अब एक ध्यान देने वाली बात कि ज्यादातर लोग ये गलती करते हैं कि अगर उन्हें काफी पतला स्टूल हो रहा है, लूज स्टूल हो रहा है या लैट्रिन हो रही है पतले, तो उस कंडीशन में वो gas ki dava बोलते हैं कि gas ki dava ले लिया है, बट gas ki dava जो है वो बोलते हैं पैन डी खा लिया है या पैन एल खा लिया है। तो अभी तो आपने खुद देखा कि पैन डी जो है, डी और एल जो है प्रोकाइनेटिक है, मीन्स आपका जो मोटिलिटी को बढ़ा देने वाली दवा है। तो ये दवा न ले, सिर्फ पैन ले, सिर्फ इशोमैक ले, सिर्फ रैबलेट ले, बट डी या एल के साथ कॉम्बिनेशन में ना ले। आशा करता हूं ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपना वैल्यूएबल कमेंट हमारे कमेंट बॉक्स में दें। Thank you so much.